हलो फ्रेंड आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आपके अपने चैनल ग्यान गुंजन में आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप जहारखंड का हैं और दोस्तो जहारखंड से इकल्यान के थुरू और स्कॉलर्शिप का फॉरम फिल करना चाहते होंगे तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि फ्रेंड आज किस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जहारखंड में जो इकल्यान के थुरू अस्कॉलर्शिप का फॉरम फिल हो रहा था उसका अपलाई करने का डेट बढ़ गया है और दोस्तो साथी हैंगे कि आपको स्कॉलर्शिफ अपलाई करने के लिए क्या क्या डॉक्मेंट देना होगा और फ्रेंड कैसे अपलाई करना होगा और इसका जो लास्ट डेट है ओ क्या है तो अगर आप यह सब जनकारी को डिटेल में पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक करते हैं तो फ्रेंड अभी आप यहां देख सकते हैं हम अपना गुगल के करूम ब्राजर ओपिन कर लिए हैं सिंपली आपको गुगल के सर्च बार में टाइप कर लेना होगा इकल्यान सहीं आप इकल्यान टाइप किजिएगा तो फिर कुछ उसका इंटरफेस आप लोग क डिस्क्रिप्शन में दे देंगे वहां से भी आप डायरेक्ट इस वाले साइड पर आ सकते हैं तो जैसे हैं आप यहां पर आईएगा तो यहां आपको एक नोटिफिकेशन जलते हुए देखनों के मिलेगा कि जो आपका स्कॉलर्शिप अप्लाई करने का लास्ट इडिट एक ओप्शन देखने के लिए मिलेगा तेहां किलिक हैर सिंपली आपको इसी पर किलिक करना है सेहीं आप किलिक हैर वाले सेक्षन पर किलिक कर दीजिएगा उसके बाद कुछ इंटरफेस आप लोग के सामने ऐसा सो होगा यहां देख सकते हैं स्टुडेंट के लिए कुछ नोटीस यहां पर दिया गया है इसको आप इजली रीड कर सकते हैं और उसके बाद जैसे ही नीचे जाईएगा तो एक ओप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा एकेडमी कियर 2021 और 2022 सिंपले हैं आपको ओप्शन देखने के लिए मिलेगा देख सकते हैं जो इसका इकलिया यहां पर देख सकते हैं और दोस्तों अगर आप वीदिन एस्टेट या फिर आउट साइड एस्टेट हैं अगर आप जहारखन से भी हैं और जहारखन के बाहर में भी रहकर पढ़ाई कर रहे हैं तो भी आप अपलाई कर सकते हैं तो जैसे इसको स्क्रोल करके और थोड़ा कुछ दिखा रहा है तो फिर्ण वहाँ पे भी आप उसको चेंज कर सकते हैं अगर अगर आप वो इल्टर को सही करना चाहते हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरह से उसको जेक कर सकें तो तक्रेंड इससे वीडियो के फोर्म फिल करना चाहते होंगे तो उसके लिए आपको क्या क्या क्रिटेरिया को कंप्लिट करना होगा कॉलेज एंड इस्टुडेंट इलिजबल सेक्षन वाले आप्षन पर तो जैसे हैं आप इस पर किलिकिजिएगा तो कुछ इंटरफेस आप लोग के सामने ऐसा सो होगा तो आप यहां पर देख सकते हैं स्टुडेंट के लिए क्या क्या क्रिटेरिया होना चाहिए और सारा यहां पर निंचे जाइएगा तो यहां पर देखिए आपको एक option देखने के लिए मिलेगा स्टुडेंट मस्ट भी ऑफ जहारखंड एस्टेट यानि कि यह स्टुडें होना चाहिए आप देख सकते हैं अगर आपका पूरा फैमिली का एनुवल इंकम करते होंगे तो 2,5,000 रुपया और स्टी के लिए भी 2,25,000 रुपया और अगर आप ओबिसी काश्ट से बिलों करते होंगे तो 1,500,000 रुपया अगर आपका इंकम सार्टिफिकेट इस एमां साथी साथ आपको इसके लिए और डॉकमेंट देना होगा जैसे कि कास्ट सटिफिकेट इंकम सटिफिकेट और रेसिदेंशियल सटिफिकेट कॉलेज का बोनाफाइट और आपका बैंक पासबूक और एक फोटो देना होगा तो फ्रेंड अब आप समझ चुके होंगे कि किस से और स्कॉलर्शिप के लिए हम अपलाई कर सकते हैं और साथी साथ उसके लिए क्या क्या डॉकमेंट आपको देना होगा और इसका जो लास्ट डेट है और 28 फरवरी 2022 तो फ्रेंड अगर आपको ये वीडियो फसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक किजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ ये जरूर किजिएगा तो चलिए आज के लिए इतना है तब तक के लिए जय हैंद जय भारत है वे नाइस दे आपका दिन सुभव आपका दिन सुभव